हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका अपने channel all in one Gyan Vlogs में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम शेयर करेंगे 34 साइज प्रिंसेस कट ब्लाउज़ की कटिंग और stitching. Princess cut blouse बनाना फ्रेंड्स बहुत आसान है। अगर आप बिगनर्स हैं तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, एक एक स्टेप हम इसमें बारीकी से समझाने वाले हैं। कोई भी पार्ट इसमें छोटा या बड़ा नहीं होगा। अक्सर लोगों की प्रॉब्लम होती है कि छोटा बड़ा हो जाता है दोनों पार्ट ज्वाइंट करते समय, या फिर प्रिंसेस कट वाला पार्ट ज्वाइंट करते समय छोटा बड़ा आ जाता है। तो यहाँ पर आज हम सब कुछ बताएंगे, एक एक पॉइंट इसमें। तो चलिए फिर इसकी कटिंग हम स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और आप हमारे सभी वीडियोज़ को आसानी से देख सकें। तो यहाँ पर हमने लाइनिंग पीस ले लिया है। सबसे पहले हम लाइनिंग पीस पर कट करेंगे प्रिंसेस कट को। तो यहाँ पर इसको हमें फोल्ड करके इस तरीके से रख लेना है। तो यहाँ पर हम 34 साइज़ का बना रहे हैं। तो यहाँ पर हमने साढ़े दस इंच फोल्ड करके रखा है। नीचे से हम एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे, इसको सीधा करेंगे। तो यहाँ पर लाइन को सीधा कर लिया है। अब यहाँ से हम मार्किंग करना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर ब्लाउज को हमें 14 इंच लंबा रखना है, रेडी रखना है उसको। 14 इंच लंबाई रहेगी तो इसमें हम एक इंच प्लस करेंगे तो 15 इंच पर इस तरीके से निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर हमने निशान लगा दिया है, दो तीन जगह जगह से इस तरीके से लगा देना है निशान, ताकि लाइन हमारी सीधी आए, क्योंकि इंची टेप या स्केल रखते समय इधर उधर हो जाता है तिरछा। तो इसलिए यहाँ पर अगर आप बिगनर्स हैं तो ये स्टेप फॉलो करें। तो यहाँ पर इस तरीके से हमें दो तीन जगह टिक मार देना है, उसके बाद लाइन को सीधा कर लेना है। अब हम यहाँ पर शोल्डर की मार्किंग करेंगे। तो हम इसमें डीप नेक बनाने वाले हैं, तो डीप नेक के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर मार्किंग कर रहे हैं। तो हम यहाँ पर पौने छः इंच पर निशान लगा रहे हैं इस तरीके से। पौने छः इंच ही हम नीचे भी आर्म होल का निशान लगाएंगे। यहाँ पर इस तरीके से इस लाइन को हम सीधा करेंगे। अब ये लाइन जो है यही हमारी चेस्ट लाइन होगी। तो यहाँ पर हम चेस्ट की मार्किंग करेंगे। तो यहाँ पर हम 34 साइज़ का बना रहे हैं तो उसका फोर्थ पार्ट निकालेंगे। तो उसका फोर्थ पार्ट आएगा साढ़े आठ इंच। तो यहाँ पर साढ़े आठ इंच पर मार्किंग करेंगे। दो इंच इसमें हमने मार्जिन लिया हुआ है। तो यहाँ पर टोटल कपड़ा हमारा आ गया जितना हमने साढ़े दस इंच फोल्ड किया था। अब हम नीचे कमर की मार्किंग करेंगे। तो कमर यहाँ पर 29 इंच है, तो वहाँ पर हम उसका भी फोर्थ पार्ट निकालेंगे। तो हम यहाँ पर सवा सात इंच से मार्किंग कर रहे हैं। आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। अगर आपका कमर थर्टी है या फिर कुछ और है तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर निशान लगाएं। फोर्थ पार्ट निकाल कर एक इंच इसमें टक्स के लिए मार्किंग करें और दो इंच मार्जिन के लिए। हम यहाँ पर दो इंच मार्जिन ले रहे हैं, आप चाहें तो एक या डेढ़ इंच भी मार्जिन ले सकते हैं। इस निशान को हमने सीधा कर दिया है। अभी हम यहाँ पर आर्म होल की गोलाई देंगे। तो यहाँ पर आर्म होल की गोलाई हम सवा एक इंच से देंगे।
यहाँ पर हम डेढ़ इंच से मार्किंग नहीं करेंगे, नहीं तो पीछे साइड झोल आ जाता है, एक्स्ट्रा कपड़ा रह जाता है। तो यहाँ पर इसलिए हम यहाँ पर सवा एक इंच से मार्किंग कर रहे हैं। इस तरीके से हम इसमें राउंड शेप देंगे, हल्का सा नीचे ले जाकर डाउन करते हुए इसको हम मिला देंगे मार्जिन में। अब हम यहाँ पर नेक की मार्किंग करेंगे। तो नेक की मार्किंग हम यहाँ पर ढाई इंच से कर रहे हैं, निशान लगाएंगे। अब नीचे जितना भी लंबा गला आपको रेडी करना हो उतना आप अपने अकॉर्डिंग लगाएं। हम इस तरीके से नेक की लंबाई को लेंगे या फिर इस तरीके से भी निशान लगा सकते हैं, या फिर नीचे कितनी पट्टी बची हुई है उसको भी नाप करके आप निशान लगा सकते हैं। उसमें एक इंच मार्जिन प्लस करते हुए, क्योंकि ये नीचे से आधा इंच फोल्डिंग में जाएगा और ऊपर से भी हाफ इंच फोल्डिंग में जाएगा नेक बनाते समय। तो यहाँ पर इस तरीके से भी आप निशान लगा सकते हैं, जो भी तरीका आपको आसान लगे। तो हम यहाँ पर नीचे से इसकी चौड़ाई रखेंगे तीन इंच, लाइन को खींचेंगे। अब इस निशान को यहाँ पर हम ऊपर से लाकर नीचे तक मिला देंगे। हम यहाँ पर दस इंच पर नेक को बना रहे हैं, आप देख सकते हैं। आप नेक को अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा रख सकते हैं, जितना आपको रखना हो। अब इसमें हम राउंड शेप देंगे। आप अगर कोई और शेप बनाना चाहते हो तो अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं। हमने यहाँ पर राउंड शेप दे दिया है। अब हम इसमें डीप नेक बना रहे हैं तो इसमें हम हाफ इंच नेक की साइड डाउन करेंगे। इस तरीके से हाफ इंच हम डाउन कर देंगे। इसी निशान पर हमारी कटिंग होगी। तो सबसे पहले हम नीचे से कपड़े को सीधा करेंगे और ब्लाउज़ को हम मार्किंग के ऊपर ही कट कर लेंगे। तो यहाँ पर बैक पार्ट की कटिंग हो गई है, इसको हम रखेंगे साइड में। बाकी का जो कपड़ा बचा हुआ है उसको हम ढाई से तीन इंच आगे बढ़ाते हुए इसको हम बराबर से फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पर हमने इसे फोल्ड कर लिया है। अब इसके ऊपर इस तरीके से रखने से पहले हमें थोड़ा सा ध्यान देना है, तो अभी हम इसको साइड में रखते हैं। नीचे से कपड़े को हम बराबर करेंगे और हाफ इंच ऊपर से हम मार्किंग करेंगे। तो यहाँ पर आगे से भी हम हाफ इंच छोड़ते हुए मार्किंग करेंगे। तो यहाँ पर हमने नीचे से और सामने साइड से हमने यहाँ पर हाफ हाफ इंच मार्किंग कर लिया है आगे से आई हुक बनाने के लिए। और नीचे हमने हाफ इंच इसलिए बढ़ाया है ताकि बैक और फ्रंट का पार्ट जॉइंट करते समय ये छोटा बड़ा ना हो, क्योंकि प्रिंसेस कट बनाते समय इसमें थोड़ा सा इसकी मार्किंग अलग होती है, तो यहाँ पर वो छोटा हो जाता है इसलिए। तो यहाँ पर हाफ इंच हमें बढ़ा कर लेना है और जैसा बैक वाला पार्ट है सेम उसके बराबर से रखते हुए हमें मार्किंग कर लेनी है। तो यहाँ पर हमने मार्किंग कर लिया है बैक पार्ट का। अब ऊपर से एक इंच हम साइड में एक्स्ट्रा लेंगे बैक पार्ट से और नीचे हम डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेंगे। यहाँ पर ये चीज़ आपको ध्यान देना है।
यहाँ पर हमने ऊपर से एक इंच लिया और नीचे से डेढ़ इंच लिया। इन दोनों निशानों को हम मिला देंगे। इस तरीके से कटिंग करेंगे तो कोई भी पार्ट छोटा या बड़ा नहीं होगा। अब हम यहाँ पर फ्रंट पार्ट के आर्म होल की मार्किंग कर लेते हैं। जो हमने बैक पार्ट में आर्म होल बनाया था वही सेम निशान यहाँ पर हमने ले लिया है ताकि प्रिंसेस कट देने में आसानी हो। अब इसी निशान पर पहले हम कपड़े को कट कर लेते हैं, फिर हम मार्किंग करते हैं। यहाँ पर अब हम फ्रंट में नेक मार्क करेंगे सबसे पहले। तो यहाँ पर वही ढाई इंच पर हमने निशान लगाया ऊपर से, नीचे से हम यहाँ पर साढ़े छः इंच पर निशान लगा रहे हैं। आप सात पर निशान लगा सकते हैं, छः इंच पर भी निशान लगा सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग नेक रखें। अब यहाँ पर हम इसमें वी शेप बनाएंगे। वी शेप के लिए हम इस तरीके से इंची टेप को तिरछा रखेंगे। इस तरीके से स्ट्रेट नहीं करना है, इस तरीके से हमें तिरछा रखना है और साढ़े छः इंच पर हम यहाँ पर मार्किंग कर देंगे। थोड़ा सा इसमें हम राउंड शेप देंगे तो ये ज़्यादा अच्छा लगता है। अब हम ऊपर से इस तरीके से इंची टेप को रखेंगे हाफ इंच छोड़ते हुए, क्योंकि हाफ इंच हमारा सिलाई मार्जिन होगा, शोल्डर ज्वाइंट करने में जाएगा। तो यहाँ से हम साढ़े नौ इंच पर निशान लगाएंगे टक्स पॉइंट का। इधर से हम साढ़े तीन इंच लेंगे थर्टी फोर साइज में। यहाँ पर लाइन से हमें रखना है, साढ़े तीन इंच नापना है टक्स पॉइंट तक, और नीचे से हम तीन इंच लेंगे। ऊपर वाले निशान से हमें हाफ इंच यहाँ पर कम लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लाइन के निशान से हमने तीन इंच लिया हुआ है। अब इन दोनों निशानों को हम आपस में मिला देंगे। हमने इसे मिला दिया है। अब ये जो आर्म होल साइड है, यहाँ से हम हाफ इंच नीचे से मार्किंग करेंगे और इस निशान को इस तरीके से हम यहाँ पर लाकर मिला देंगे। अब जो हमने साइड में नीचे डेढ़ इंच मार्जिन लिया था, उसी निशान को हम यहाँ पर यूज करेंगे, जो एक्स्ट्रा हमने बैक पार्ट से लिया हुआ है। डेढ़ इंच पर निशान लगाया, दो इंच ऊपर इस तरीके से स्ट्रेट लाइन हम ड्रॉ करेंगे। अब यहाँ से हम प्रिंसेस कट का शेप देना शुरू करेंगे। इस तरीके से कर्व शेप देंगे हम। यहाँ पर पॉइंट को हमें ध्यान देना है। अब हम यहीं से ऊपर थोड़ा सा राउंड शेप में ले जाएंगे।
इस तरीके से ऊपर तक हम शेप को मिला देंगे। पहले वाली लाइन को हमने इरेज कर दिया है। अब यहाँ पर हम फ्रंट आर्म होल भी इसका भी निशान लगा देंगे। तो यहाँ पर हमने पौने एक इंच पर निशान लगा दिया है आगे का। अब यहाँ से साइड से हम हाफ हाफ इंच जो हमने निशान लिया था एक्स्ट्रा इस तरीके से तिरछा हम दोनों साइड से मिला देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं साइड से निकल रहा है। यहाँ पर कोई भी पार्ट हमारा छोटा बड़ा नहीं होगा, नीचे का कट होगा, बस साइड से बराबर रहेगा। जो आधा इंच हमने लिया था वही हम कट करके निकाल रहे हैं। यहाँ पर बीच में ऐसे ही रहेगा। अब यहाँ से जिस तरीके से हमने शेप दिया है उसी पर हम कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर हम टक्स पॉइंट का पहले निशान ले लेते हैं, कटिंग करेंगे। सेम निशान पर कटिंग कर लेना है। यहाँ पर हमने कटिंग कर लिया है। अब टक्स पॉइंट को मिलाते हुए हमें इस तरीके से रखना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कोई भी पार्ट हमारा छोटा या बड़ा नहीं हो रहा है। नीचे हल्का सा जो दिख रहा है एक साइड, उसको हम बाद में कट कर लेंगे। अब यहाँ पर हम बैक पार्ट आपको रख कर दिखा रहे हैं। बैक वाला पार्ट साइड से एकदम बराबर है, फ्रंट और बैक दोनों का, चाहे जिस तरीके से भी रखेंगे दोनों बराबर ही आएंगे। अब हम इसी कपड़े को रख कर हम ब्लाउज पीस पर कटिंग करेंगे। हाफ इंच एक्स्ट्रा कपड़े को हमें रखना है ताकि कपड़ा हमारा जॉइंट करते समय छोटा ना पड़े। तो सारे पीसेस में हम हाफ हाफ इंच एक्स्ट्रा कपड़ा रखेंगे ताकि लाइनिंग पीस को जॉइंट करते समय कपड़ा कम ना हो। हमने यहाँ पर कटिंग कर लिया है लाइनिंग पीस रखकर। अब इसको हम स्टिच करना शुरू करेंगे। तो सबसे पहले हम फ्रंट पार्ट जॉइंट करेंगे। तो प्रिंसेस कट वाला हम एक पार्ट उठा लेंगे। लाइनिंग पीस और ब्लाउज पीस को सीधा सीधा ही हमें उठाना है, उल्टा सीधा ना होने पाए। अब इसके ऊपर हम इस तरीके से रखेंगे और दोनों को हम बराबर से करते हुए स्टिच लगा देंगे। बाद में जो एक्स्ट्रा कपड़ा निकलेगा उसकी हम कटिंग कर देंगे। यहाँ पर लाइनिंग पीस को उल्टी साइड ही रखना है क्योंकि इसको पलटना नहीं है। अब हम एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेंगे बराबर से लाइनिंग पीस के। इसमें हमने स्टिच लगा दिया है। इसी तरीके से हम दूसरे पार्ट को भी सेम रेडी करेंगे। तो यहाँ पर दोनों पार्ट को हमने रेडी कर लिया है।
अब हम ये वाला पार्ट रेडी करेंगे। तो नेक की तरफ से हम इसमें स्टिच लगाएंगे। इसको हमने कपड़े के ऊपर साइड, सीधी साइड से लाइनिंग पीस को रखा है, क्योंकि अंदर की साइड लाइनिंग पीस को हम पलटेंगे नेक को। इस तरीके से हम एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करेंगे। राउंड में हम छोटा-छोटा कट्स लगाएंगे और लाइनिंग पीस के ऊपर एक धार स्टिच लगाएंगे, अंदर की साइड पलट देंगे। अब इसको भी बराबर से करते हुए हम ब्लाउज पीस पर लाइनिंग पीस को बराबर से करते हुए दो पैर की मार्जिन छोड़ते हुए हम चारों तरफ से सिलाई डाल देंगे। देखकर समझ सकते हैं। इस तरीके से हमें इसमें सिलाई लगाना है। सिलाई करना बहुत ही आसान है, कटिंग में थोड़ा सा ध्यान देना होता है। तो यहाँ पर हमने इसमें स्टिच लगा दिया है। जो एक्स्ट्रा कपड़ा है चारों तरफ से उसकी हम कटिंग कर लेंगे बराबर से। तो यहाँ पर इसको भी हमने रेडी कर लिया है। इसी तरीके से दूसरे वाले पार्ट को भी रेडी करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सामने का चारों पार्ट यहाँ पर हमने रेडी कर लिया है। अब हम इन पार्टों को जोड़ना शुरू करेंगे। कटोरी वाला पार्ट, तो चलो फिर उसको भी हम जोड़ लेते हैं। एक पार्ट हम हटा देंगे और एक साइड का दोनों पीस हम ले लेंगे। तो यहाँ पर हमें टक्स पॉइंट को मिलाते हुए रखना है और हमें सिलाई डालना है। ध्यान देना है ये जो टक्स वाला पॉइंट है यहाँ पर हमें निशान लगा कर रखना है ताकि ऊपर नीचे ना होने पाए। इस तरीके से दोनों में हमें निशान लगा कर रखना है या फिर कट लगा कर भी आप रख सकते हैं। अब हम कुछ इस तरीके से दोनों पार्ट को बराबर से पकड़ते हुए रखेंगे और इसमें हम आधा इंच की दूरी से सिलाई डालना शुरू करेंगे। यहाँ पर जिस शेप में है उसी शेप में हमें सिलाई चलाना है। कपड़े को खींचना बिल्कुल भी नहीं है किसी भी पार्ट को। पॉइंट से पॉइंट को मिलाते हुए हमें रखना है और इसमें इस तरीके से सिलाई डालते जाना है। डाल देते हैं। यहाँ पर राउंड आते समय थोड़ा सा ध्यान देना है, जहाँ पर राउंड आता है बीच में टक्स पॉइंट के पास, वहाँ पर थोड़ा सा सावधानी पूर्वक सिलाई डालें घुमाव देते हुए। किनारी पर हम पक्का कर लेंगे और इसमें हम एक सिलाई और डाल देंगे। यहाँ पर हमने सिलाई को डबल कर दिया है। एक साइड का पार्ट हमारा रेडी हो गया है। इसी तरीके से दूसरी साइड का दोनों पार्ट भी हम जॉइंट कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने दोनों पार्ट को रेडी कर लिया है। अब इसमें हम आई और हुक वाली पट्टी अटैच करेंगे। तो यहाँ पर राइट साइड हम हुक वाली पट्टी अटैच कर रहे हैं। इस पट्टी को हमें ऊपर से रखना होता है और इसे अंदर की साइड फोल्ड करना होता है।
तो बना लेते हैं इसको। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। तो यहाँ पर अब हम आई वाली पट्टी भी बना लेते हैं। इस पट्टी को हमें अंदर की साइड से रखना होता है और इसे ऊपर की साइड बढ़ा करके कुछ इस तरीके से लाकर हमें लगाना होता है। तो यहाँ पर इस पट्टी को भी हम अटैच कर लेते हैं। तो देखा ना कितना आसान है प्रिंसेस कट ब्लाउज़ की कटिंग और स्टिचिंग करना। तो यहाँ पर इस पट्टी को भी हमने अटैच कर लिया है। अब इसके ऊपर से एक सिलाई हम और डाल देंगे। नीचे से जो एक्स्ट्रा कपड़ा बढ़कर आता है इसकी हम कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पर दोनों पार्ट हमारा रेडी हो गया है। नीचे से हम इसमें कमर पट्टी अटैच करेंगे और आई और हुक बनाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रंट पार्ट का दोनों पार्ट यहाँ पर रेडी हो चुका है। बस इसमें कमर पट्टी अटैच करना है। इस तरीके से आप परफेक्टली प्रिंसेस कट ब्लाउज़ की कटिंग और स्टिचिंग कर सकते हैं। दोनों पार्ट हमारा एकदम बराबर से आ रहा है, कोई भी पार्ट छोटा या बड़ा नहीं हुआ है, आपने देखा। तो इस तरीके से कटिंग और स्टिचिंग करेंगे तो बहुत ही परफेक्टली प्रिंसेस कट ब्लाउज़ बन करके तैयार होगा। अब हम इसमें आयरन करेंगे और बैक वाला पार्ट रेडी करके उसको जॉइंट करेंगे। बनाइए, सीखिए। Thank you.